हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार आपके अपने YouTube channel science career line के प्लेटफॉर्म पर। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास हमारी रहने वाली है वो होगी आनुवांशिकी के बारे में, ठीक है। आनुवांशिक क्या है, जैव विकास क्या है, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों का कैसे आदान प्रदान होता है और मानव है वो मानव भाई कैसे आया, उसकी उत्पत्ति कहां से हुई, ठीक है ना, उसके बारे में जो हमारा ये चैप्टर है इसका वेटेज बता देता हूं। ये बोर्ड एग्जाम में इस साल सात नंबर का चैप्टर है, तो सात नंबर बहुत मायने रखते हैं, ठीक है। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे और मैं आपकी सेवा में हमेशा के लिए तैयार हूं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर तो आप शेयर करने का तो हक बनता ही होगा, तो वीडियो को शेयर कर दे। और एग्जाम का टाइम आ गया है। फायर को आग कहते हैं और कोबरा को नाग कहते हैं, बगीचे को गार्डन कहते हैं और जो एग्जाम में काम ना आए उसे स्टूडेंट का दिमाग कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों लगातार पढ़ पढ़ते रहिए, क्योंकि जो दिमाग है वो एग्जाम में हमें काम लेना है, तो इस दिमाग को बनाए रखने के लिए पढ़ना तो पड़ेगा, ठीक है ना। तो पढ़ना है तो हम अभी से शुरू हो जाओ, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, ठीक है। तो कहते हैं ना कि ना वफा होगी और ना वफा की बात होगी, जो मोहब्बत जिससे भी होगी वो एग्जाम के बाद होगी। तो दोस्तों एग्जाम तक लग जाओ तैयारी में और एक ही रखो कि तब तक तोड़ेंगे नहीं जब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास है आनुवांशिकी एवं जैव विकास। तो देखो आनुवांशिकी क्या है, मेरी भाषा मतलब सिंपल बताने का है कि किसी कोई लक्षण होते हैं एक पीढ़ी से में दूसरी पीढ़ी में और उसकी विभिन्नताओं के साथ जाना वो ही आनुवांशिकी। देखो इसमें आपको परिभाषा लिखनी आनुवांशिकी विज्ञान की ऐसी शाखा, विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें वंशागति तथा विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है आनुवांशिकी कहलाती है। विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें वंशागति तथा विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है वह आनुवांशिकी कहलाती है, ठीक है। अब देखो आनुवांशिकी के जनक आप सब जानते हो ग्रेगर जॉन मेंडल को। इसका परिचय हम आगे पढ़ेंगे, क्योंकि हम जान लेते हैं इस परिभाषा को अलग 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 कर। परिभाषा में मेन दो वर्ड आए थे, वंशागति और विभिन्नता, ठीक है। आप इसे आनुवांशिकता और ठीक है आनुवांशिक आनुवांशिकता का चैप्टर है वंशागति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों का जाना। देखो वंशागति होती क्या है, कोई भी जो भाई लक्षण होते हैं वंशागति की परिभाषा लिख, लिखना कि किसी लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना वंशागति कहलाती है। अब देखो हम बात करते हैं भाई ये विभिन्नता क्या होती है, मतलब एक ही पीढ़ी के जीवों में अलग अलग प्रकार के पाए जाने वाले जो गुण होते हैं उसे विभिन्नता कहते हैं। अब देखना गुण किस प्रकार, ये विभिन्नता दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक तो होती है कायिक और एक होती है जन्निक। हम जानते हैं भाई कायिक क्या होती है, जन्निक क्या होती है। तो कायिक होती है वो अवंशांगत होती है, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में इसके लक्षण नहीं जाते हैं। जैसे भाई एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताऊं कि कोई लड़का हुआ या फिर किसी मतलब आप पशु के बारे में देख लो, उसके कान में छेद कर दिया, ठीक है भाई ये गाय है और गाय के कान में छेद कर दिया या थोड़ा कान को काट दिया, उससे जो अगली संतान होगी उसमें उस कान में कोई फर्क नहीं आएगा, जैसा कान था वैसा ही आएगा। इसे कहते हैं अवंशांगत, यानी कि किसी लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में न जाना, जिस पीढ़ी में लक्षण है उसी पीढ़ी में उन लक्षणों का रहना क्या कहलाता है, कायिक विभिन्नता कहलाता है। और जन्निक विभिन्नता क्या होती है या वंशांगत क्या होता है कि कोई भी लक्षण होते हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आगे से आगे। जैसे बता दूं कि कोई बच्चा हुआ किसी मतलब कोई पेरेंट्स हैं और उसके जो बच्चे हुए उस मतलब बाप की जो हाइट है वो कम है और जो उनकी संतान होगी, क्योंकि भाई ये तो क्या होता है कि शारीरिक कोशिकाओं में होता है और ये जननी कोशिका मतलब जनन के संबंधित जनन कैसे होता है वो आगे जानेंगे कि ये तो भाई शारीरिक है, जैसे हमने शरीर में किया वैसा अगली पीढ़ी में नहीं आता है, ठीक है। जननिक में क्या होता है कि आगे से आगे जितनी भी जो पीढ़ियां बनती है उसमें जननिक में आ सकता है, ठीक है। देखो बालों का रंग, किसी के मान लो कि बाल होते हैं वो कम उम्र में सफेद आने लग जाते हैं, ठीक है, बहुत कम उम्र होती है वो वैसे ऐसे मतलब बन जाता है घेटे की तरह, ठीक है, तो ये बहुत कम उम्र में ही हो जाता है। कारण क्या है, उसका आनुवंशिकी कारण है, क्योंकि उसके जो पिताजी में थे, उसके बाप में जो लक्षण थे वो वापस लक्षण उसी बेटे में आना, ठीक है ना, वही क्या होता है, वंशांगत होता है, यानी कि लक्षणों का एक पीढ़ी में दूसरी पीढ़ी में जाना। समझ गए मेरी बात को, ध्यान से सुनना मेरी बात कि भाई कोई लक्षण है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले जाते हैं वो क्या कहलाता है, वंशांगत कहलाता है, ठीक है। और अवंशांगत का मतलब है जिस पीढ़ी में उनके लक्षण हैं उसी पीढ़ी में रहना, आगे छेड़खान नहीं करना, नहीं भाई मैं तो जहां हूं वहीं रहूंगा, तेरे को जहां जाना वहां। तो फिर ये दो, मान लो कि दो दोस्त थे, एक तो बोल रहा है कि नहीं भाई मैं तो यहीं रहूंगा नहीं जाऊंगा, लेकिन दूसरा बोल रहा मैं तो आगे से आगे आगे से आगे जाता रहूंगा। तो एक तो हो गया अवंशांगत जो अपनी स्थिरता को चेंज नहीं करता, जिसमें है उसमें ही रहता है। लेकिन दूसरे में क्या होता है कि वो अपनी स्थिति को चेंज कर देता है। मानव शरीर की लंबाई देख लो, कोई तो होता है चार पांच फीट का, चार फीट का मान लो, ठीक है। अब मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं कि चाइनीज लोग होते हैं ना, उसकी हाइट होती है चार फीट के समथिंग, लगभग चार फीट की। उसका कारण क्या है कि अनुवांशिकी है, क्योंकि उसके जो पेरेंट्स थे उनकी जो पीढ़ियां थी उन पीढ़ियों की लंबाई मतलब जन्म से ही इसी हिसाब से आ रही है। तो आगे जो पीढ़ियां होगी, ये तो भाई एक मानव शरीर की लंबाई है या फिर बालों का रंग है, ये तो एक आनुवांशिकी कारण है। और आनुवांशिकी कारण आपको पता है कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में किन्हीं लक्षणों का जाना, समझ गए मेरी बात को? यही कहने का मतलब है कि भाई लक्षण आगे से आगे चले गए। जैसे किसी के बाल झड़ रहे हैं, किसी मतलब बाप के बाल झड़ रहे हैं, ठीक है, और उसकी जो संतान होगी ना तो उसके भी बाल झड़ने लग जाएंगे। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि भाई बाप से जो जननिक गुण आए थे वो वापस किस में जाना, उसकी संतान में जाना, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी आगे से आगे चलता रहता। किसी किसी के होते हैं ना जो ऊपर से सिर हो जाता प्लेटफॉर्म की तरह एकदम सपाट, और उसकी जो संतान होती है ना कुछ दिनों बाद वो, वो लक्षण है धीरे धीरे उनकी संतान में भी वही दिखाई देने लग जाते हैं, जैसे थे वैसे वैसे। तो ये क्या है, जननिक विष, मतलब जननिक कारण है। ये जननिक विभिन्नता होती है, ये तो भाई होगी, क्योंकि आनुवांशिकी का मतलब ही यही है कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना। मेरी सिंपल भाषा में मैं बताऊं कि आनुवांशिकी में हम पढ़ने वाले ये हैं कि भाई कोई लक्षण होते हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे जाते हैं, ठीक है, उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। हम जनन करते हैं उस टाइम क्या होता है, जैसे बच्चा कैसे होता है या फिर बच्ची कैसी हो, मतलब बच्ची कैसे होती है। आगे जाकर लिंग निर्धारण पढ़ेंगे उनके गुणसूत्रों के बारे में, तो उसमें भी हम जानेंगे, ठीक है। तो हमने जो शुरुआत की जहां से आनुवांशिकी, I hope आप समझ गए होंगे जो मैंने बताया आनुवांशिकी क्या होती है। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत कंफ्यूज करने वाला चैप्टर है, क्योंकि आगे इसमें क्वेश्चन करेंगे ना हम तो बहुत दिक्कत आएगी, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान से पढ़ना, क्योंकि बड़े बड़ों की हवा निकल जाती है, मतलब बड़े बड़े लेवल के टीचर होते हैं ना वो भी इनमें फंस जाते हैं, क्योंकि आनुवांशिकी चैप्टर होता ही इसी हिसाब से। और मानूं तो बहुत मतलब आगे से आगे इसकी बहुत लंबी इकाइयाँ हैं, लेकिन हमें जो जानना है थोड़ा बहुत इसमें इतना डिटेल में नहीं जाना है। हमें तो जानना है कि भाई ये होता कैसे है, आनुवांशिकी आगे से आगे लक्षण कैसे जाते हैं, ठीक है। और फिर जो लक्षण है या फिर जो मानव आया था पहले कैसा था, वो घोड़े की तरह, जिसमें मतलब क्या बताऊं आपको, बाल थे, मुंह पर भी बाल और सारी जगह बाल ही बाल मिलते थे। फिर वो वापस आगे से आगे जैसे मतलब कुछ ना कुछ विकास हुआ तो फिर जो पीढ़ियां बनती गई वो उसमें चेंज होता गया। तो ये क्या है, मतलब उसकी जन्निक विशेषता में तो कोई परिवर्तन नहीं आया, लेकिन शारीरिक विशेषता में वो भी हम देखेंगे कि आगे ये जैव विकास की प्रक्रिया कैसे होती है। ये एक उपार्जित है और ये क्या है, ये उपार्जित नहीं है, ठीक है। इसमें वंशानुगति पाई जाती है, इसमें उपार्जितता के लक्षण नहीं पाए जाते। उपार्जित क्या होते हैं वो भी हमें आगे पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में जहां से शुरुआत होती है वो यहाँ से होती है भाई कि आनुवांशिकी होता क्या है, ठीक है। ये किसके लक्षण, ये तो भाई छोड़ दो, इससे तो यही काम खत्म हो गया। देखो कुत्तों में कान काटना, एक कोई कुत्ता है उसका कान काट दिया, फिर वो कुकरिया होगा उसके पीछे, उसके भी क्या कान कटे हुए? नहीं, पॉसिबल नहीं है। मतलब शारीरिक भाई जन्म होने के बाद हमने इसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन किया ना, तो ये उसके थोड़ी जाएगा, जैसे कुकरिया था वैसे ही कुकरिया हो जाएगा। अरे ऐसे नहीं होगा, कुछ नहीं। मतलब एक कुत्ते की पूंछ है, उसमें कहते हैं ना वो तेरी औकात ऐसी, तो उसको क्या है, उसकी जन्निक विशेषता है। अगर आप उस कुत्ते की पूंछ को कितना भी सीधा करने का प्रयास करो, लेकिन वो अपनी औकात से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है ना। औकात में रहता है कि मैं सीधी नहीं करूंगा, पूंछ सीधी नहीं करूंगा, चाहे आप उसकी कितनी भी सीधी करके प्रयास कर लो, लेकिन जैसे जैसे आगे जन्निक विभिन्नता है और आगे से आगे जैसे जैसे पीढ़ियां बढ़ती जाएगी, उनके लक्षण वो वैसे सेम ही आते जाएंगे और वो अपनी कल्याण ऐसे ही दिखाते रहेंगे, ठीक है। यही हम इस चैप्टर में जानेंगे। तो बेसिक हमने पूरा जान लिया कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं और मुख्य रूप से इस चैप्टर में है क्या। तो परिभाषा मैंने आपको बता दी, आनुवांशिकी विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें वंशागत तथा विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, आनुवांशिकता कहलाता है। आनुवांशिकता के जो जनक है वो है Gregor John Mendel. Gregor John Mendel कौन है, इनका आगे परिचय भी पढ़ेंगे, ठीक है। उनसे पहले मैं आपको शायद आपने ये नोट कर लिया होगा, ठीक है, और इसी हिसाब से आप नोट करना क्यों कि कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई। कैसे हमने परिभाषा दी तो दो सीधे भागों में दे दी, एक तो वंशागति और एक विभिन्नता के बारे में, ठीक है भाई। अब विभिन्नता क्या होता, अंतर। विभिन्नता एक ही जाति के सदस्यों में मिलने वाले अंतर, ठीक है भाई। कोई जाति है, ठीक है, तो उस जाति में कोई कैसा ही होगा, कोई कैसा ही होगा, यही दिक्कत इन्हीं में ही हमें जानना, ठीक है भाई। इन विभिन्नताओं को हमने दो भागों में बांटा, एक तो कायिक थी, एक जन्निक थी, ठीक है। ये होती कायिक होती है, वो अवंशागत होनी होती है, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में इसके लक्षण नहीं जाते हैं, समझ गए। अब मैं आगे आपको कुछ महत्वपूर्ण परिभाषा के बारे में बता रहा हूं कि ये परिभाषा क्या होती है। तो आनुवांशिकी के जनक हैं वो है ग्रेगर जॉन मेंडल। तो आज हम इस क्लास में जो परिभाषा है, जो बीच बीच में वर्ड आएंगे कि गुणसूत्र क्या है, या फिर जीन क्या है, या युग्म विकल्पिक क्या है, समयुग्मजी क्या है, विषम युग्मजी क्या है, ये परिभाषा मैं आपको इस अध्याय में आपको बताने वाला हूं, क्योंकि ताकि ये बीच में हमारे इंटरफेस ना करे, ठीक है ना। या बीच बीच में आ जाएगा मैं कौन हूं, मैं कौन हूं, अरे मेरे को क्या पता तू कौन है। तो हमें ये पहले इनका झंझट खत्म कर लेते हैं ताकि हम इन्हें जाने कि हाँ तू वही था जो पहले आके गया था। तो उसको आज उसके बारे में हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो आगे हम परिभाषा जो लिख रहे हैं उनके बारे में, ठीक है। तो परिभाषा जहां से शुरू करते हैं तो ये आप नोट कर लो, और अगली हम परिभाषा जहां से शुरुआत करेंगे वो करने वाले हैं कि सबसे पहले जीन होता क्या है, जीन कहां से आता है, ये जीन का कार्य क्या होता है, ठीक है। तो देखो आनुवांशिकता और जैव विकास का बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। पिछले अध्याय में हमने जो पढ़ा था उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि मैं जितना आपसे हो सके मेरा सपोर्ट करो। मैं आपके सपोर्ट के लिए, विद्यार्थियों के लिए या मेरे दोस्तों के लिए हर समय तैयार हूं, ठीक है। एक ही मोटिव है कि जितना हो सके उतना मेरे दोस्तों की हेल्प करना, ठीक है ना। तो देखो, हम सबसे पहले परिभाषा पढ़ने वाले हैं जीन। पहले तो ये शब्द जॉनसन ने दिया था, जॉनसन नामक वैज्ञानिक ने ये शब्द दिया, ठीक है। जीन होता क्या है, हम मेंडल के बारे में पढ़ेंगे। जीन भाई मेंडल होता है, हम कारक वगैरह सारे पढ़ेंगे। जीन जो मेंडल होता था ना, मेंडल उसको कारक के रूप में जिसे यूज करते हैं, मेंडल लिख लो आप, मेंडल ने, मेंडल जीन की जगह कारक, कारक जिसे आप फैक्टर, ठीक है, कारक शब्द का प्रयोग करता था, शब्द का प्रयोग करता था। क्लियर है। मेंडल था, ये शब्द किसने दिया? जॉनसन ने दिया। क्लियर बात है। मेंडल जीन की जगह कारक शब्द का प्रयोग करता था। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जीन होता क्या है, किसी लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जहां स्थानांतरित करते, वंशागति पढ़ा था, ठीक है ना, तो जीनों का विनिमय करना, जीनों का विनिमय करना। एक प्लान लिखवा रहा हूं, जीनों का विनिमय करना, जीनोम होता है, ठीक है, ये भी इस जीन से ही बनता है अलग अलग। अब देखो भाई, ये जीन पढ़ रहे हैं, मेंडल जहां इस शब्द को प्रयोग करता था वो कारक शब्द कहकर प्रयोग करता था। अब आपको पता, हम कारक पढ़ेंगे आगे, कौन कौन से कारक थे, ठीक है ना, इन कारकों में क्या आते हैं, जहां उनके साथ मतलब लक्षण लिए थे, उन पर प्रयोग किया था। तो कारक शब्द आप समझते ही होंगे या फैक्टर के बारे में। जीन शब्द मेंडल, इतना ध्यान रखना, जीन क्या होता है, जी, मेंडल जीन की जगह कारक शब्द का प्रयोग करता था। ये क्या है, एक डीएनए की इकाई के रूप में आप बता सकते हो इसे, ठीक है। हम आगे जानेंगे डीएनए क्या होता है, आरएनए क्या आता है, गुणसूत्र क्या होते हैं, ठीक है। तो समझ गए होंगे। अगली परिभाषा हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो परिभाषा है हमारी युग्म विकल्पी, युग्म विकल्पी, युग्म विकल्पी, ठीक है। युग्म विकल्पी क्या होते हैं, अब इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं कि युग्म विकल्पी क्या होते हैं। तो देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, युग्म विकल्पी जिसे आप इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसके कौन-कौन से रूप होते हैं, ठीक है। तो युग्म विकल्पी को आप एलील भी बोल सकते हैं, इसे लिख लेना एलील। इसके दो रूप हैं, एक तो है समयुग्मजी, समयुग्मजी, अरे गड़बड़ हो गई, समयुग्मजी, और एक है विषम युग्मजी, युग्मजी। इसमें क्या होते हैं, जो भी जीन लेता है या फिर जो युग्म लेता है वो समान होते हैं, समान युग्मकों का होना, ठीक है, समान युग्मक, क्लियर बात है। और इसमें अलग-अलग युग्मकों का होना, अलग अलग युग्मकों का होना, क्लियर। अब देखो समान युग्म में जैसे मान लो हम आगे प्रयोग में करेंगे या फिर आपने थोड़ा बहुत चैप्टर पढ़ा होगा, आपने कैपिटल टी टी ले लिए, मान लिया कैपिटल टी टी ले लिए या कैपिटल वाई वाई ले लिए, समझ गए। इसमें क्या करते हैं, विषम युग्मजी में अलग-अलग प्रकार के युग्मजों का निर्माण कर देना। जैसे भाई एक टी छोटा ले लिया, एक टी बड़ा ले लिया, एक वाई बड़ा ले लिया, एक वाई छोटा ले लिया, एक आर बड़ा ले लिया, एक आर छोटा ले लिया, समझ गए। ये ही क्या है, युग्म विकल्पी समयुग्मजी, समान युग्मक, विषम युग्मजी में भिन्न भिन्न प्रकार के युग्मकों का उपस्थित होना, समझ गए। अब देखो हमें इसमें जानने वाले हैं कि ये होते क्या, इनके दो रूप, दो रूप होते हैं, वो तो हमने जान लिए भाई क्या क्या कौन कौन से दो रूप होते हैं, ठीक है। अब हम अगली परिभाषा के, इसमें तो आप समझ गए होंगे कि समान युग्मक होते हैं, ठीक है ना। इसे आप इंग्लिश में होमोजाइक बोल सकते हो, होमो यानी समान होना, और इसे आप हेटेरोजोइक भी बोल सकते हो। ध्यान रखना कि होमोजोइक का मतलब होता है समयुग्मजी और हेटेरोजोइक का मतलब होता है विषम युग्मजी। क्लियर बात है। अब हम अगली परिभाषा के बारे में जानने वाले हैं, वो हमारी रहने वाली है कि प्रभाविता क्या होता है। एक तो प्रभाविता क्या होता है और एक अप्रभाविता क्या होता है। तो देखो हम जानते हैं प्रभाविता और अप्रभाविता के बारे में, ठीक है।
ये इसमें एक बात और भी ध्यान रख लेना, क्योंकि इसका मतलब होता है समान, जैसे वाई वाई इसमें कैपिटल है तो यहाँ आप ध्यान रख लेना स्मॉल टी टी दोनों साथ आ गई तो वो कैसे होंगे, होमोजोइक, ठीक है। अगर इसमें भिन्न, भाई मेरे कहने का मतलब है दो समान चीजें हैं, जिसे भाई मैं आपको कैसे बता दूं, एग्जाम्पल के तौर पर बता दूं, एक लड़का मान लो दो दोनों लड़के हैं तो तो आप उसे समयुग्मजी कह सकते हो। अगर एक लड़का और एक लड़की दोनों खड़े हैं तो उसे आप क्या कहोगे, विषम युग्मजी। समझ गए आप? तो क्या कहोगे वो अलग बात है, लेकिन उसे क्या मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताया, मतलब कुछ ना कुछ भिन्नता होना। अब भाई भिन्नता क्या है, उनके जननिक अंगों के आधार पर भिन्नता हो सकती है, या फिर मान लिया कि दो भेड़ खड़ी है, ठीक है, दो भेड़ें खड़ी और एक भेड़ और एक आदमी खड़ा है, उसमें भी भिन्नता तो हो सकती है ना, समझ गए। अब देखो प्रभाविता क्या होती है, अप्रभाविता क्या होती है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं कि प्रभाविता क्या है और अप्रभाविता क्या है। प्रभाविता ये परिभाषा बीच बीच में आएगी, इसलिए मैं आपको बता देता हूं पहले प्रभाविता और अप्रभाविता। इनका मतलब होता है कि एफ वन पीढ़ी के लक्षणों को दर्शाना। एफ वन पीढ़ी के लक्षणों में समक्ष होना, समक्ष या समिष्ट कह सकते हो, समक्ष होना। और एफ वन के अलावा, एफ वन के अलावा अन्य, अन्य लक्षणों में भी समक्ष होना। देखो एफ वन पीढ़ी मतलब एक ही पीढ़ी के लक्षणों में पाया जाना प्रभाविता। जैसे भाई ये मान लिया टी है, टी है, ये टी टी का जो क्रॉस बनेगा यानी कि एक समान ही अपने लक्षणों में जाना, ये किसी में आगे से आगे जैसे जैसे लक्षण बढ़ते हैं उसमें हो सकते हैं, ठीक है। यही ध्यान रखना कि प्रभाविता क्या होती है और अप्रभाविता क्या होती है, समझ गए। एक पीढ़ी के लक्षणों के समक्ष होना, एक ही पीढ़ी के लक्षणों को दर्शाना, अन्य अलग अलग पीढ़ी के लक्षणों को न बताना, समझ गए। अब देखो इसमें भाई क्या होता है प्रभाविता में और अप्रभाविता में क्या होता है कि एफ वन पीढ़ी के समक्ष प्रकट होना, यानी भाई एफ वन पीढ़ी के अलावा अन्य लक्षणों में समक्ष होना, ठीक है, इसके समक्ष। और ये तो भाई एफ वन पीढ़ी के लक्षण होंगे, जैसे भाई इन टी टी में ही होगा, ये होता है इनके समक्ष, इनके जो विपरीत लक्षण, इनके समक्ष में जो लक्षण आते हैं उसे अप्रभाविता कहते हैं, समझ गए।
अब देखो अगली हम परिभाषा के बारे में बात करने वाले हैं, वो रहेगा एक तो जी जीन प्रारूप और एक रहेगा लक्षण प्रारूप, जीनोटाइप और फिनोटाइप। इंग्लिश में इसे जीनोटाइप और फिनोटाइप भी कहते हैं, ठीक है। देखो लक्षण प्रारूप और जीन प्रारूप, इसे आप कह सकते हो फिनोटाइप टाइप और इसे कह सकते हो जीनोटाइप, जीनोटाइप। अब होता क्या है फिनोटाइप? किसी भी लक्षणों को बाह्य रूप से देखकर पहचानना, समझ गए। अब भाई मान लिया एक लड़की और एक लड़का है, उनके जनिक अंगों की या जीन विनिमय के द्वारा पहचान करना तो अलग बात है, लेकिन हम कहेंगे ना कि ये मानव है, हम बाहर से रूप देख के पहचान लिया, लेकिन लड़का है या लड़की है उनको हम कैसे नहीं पहचान सकते हैं, क्योंकि उसमें जनिक प्रकार की विभिन्नता, मतलब आगे से आगे देखेंगे कैसे उसमें विभिन्नता पाई जाती है, यानी कि बाह्य रूप से हमें स्पष्ट प्रकट न होना, ठीक है। ये तो क्या होती है, बाह्य लक्षणों से पहचान करना, पहचान करना, ठीक है। और जीन, जीन के हिसाब से, जीन के अनुसार पहचान करना, पहचान करना। क्या मेरी बात ध्यान से समझना, किसी लक्षण को मतलब आंतरिक रूप से देखना, अंदर जाके उसको देखना। मान लिया एक भाई घर है, ठीक है, हम, हमने बोल दिया ये एक घर है, घर दिखाई दे रहा घर, लेकिन इसमें कितने कमरे हैं वो तो हम अंदर जाके पता करेंगे तभी तो पता चलेगा। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता देता हूं भाई, ये एक टी, ठीक है, कैपिटल टी कैपिटल टी हो गया, ये कैपिटल टी स्मॉल टी हो गया, ठीक है, और ये दोनों स्मॉल टी, दोनों स्मॉल टी हो गए, ठीक है, और ये दोनों कैपिटल टी हो गए। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ये तो पूरा ही जनिक विभिन्नता के अनुसार अलग दिख रहा है ना, बाहर से तो हम, मेरी बात सुनो, ये एक अलग दिख रहा है, ठीक है, एक और तीन, ये एक समान लक्षण प्रकट कर रहे हैं, तीन अनुपात एक, ये तो क्या हो गया, इसका लक्षण प्रारूप हो गया, ठीक है भाई, इसका लक्षण प्रारूप हो गया। अब यहाँ से थोड़ा ध्यान रख लेना, ये कर लो आप, नहीं कुछ ही कर लो, ठीक है, एक बड़ा टू ये कैपिटल टी। अब इसका पूछ ले आपसे कि जीनोटाइप क्या होगा इसका। भाई फिनोटाइप तो हमने बता दिया, फिनोटाइप तो हमने इसको बता दिया कि हमें बाहर से ये दिख रहा है, क्या है इसका टी टी, ठीक है, ये थोड़ा अलग दिख रहा है, इसमें तीनों में टी पहले आता है तो तीन रेशियो वन कर दिया। अब लेकिन पूछ लिया इसका कि जीनोटाइप क्या होगा, जीनोटाइप देखो इसे हमें ये देखो अलग दिखाई दे रहा है सबसे, एक लिख दिया, इसके समान दो दिख रही है, यानी कि भाई अंदर जाके देख रहे हैं, बाहर से हमने देख लिया, और इनके समान एक दिख रहा है, ये तो ऐसे दो है तो लिख दिए दो अनुपात एक, ये इसका जीनोटाइप हो गया। समझ गए मेरी बात का? एक मिनट मैं क्लास देख रहा हूं चल रही है या नहीं चल रही, ठीक है चल रही है। समझ गए बात को, क्या होता है इसमें जीनोटाइप और फिनोटाइप में, ठीक है। अब हम बात करेंगे भाई आगे ये कैसे प्रकट होते हैं, ये तो मैंने समझा दिया भाई कैसे आप जीनोटाइप फिनोटाइप के बारे में बता सकते हैं, ठीक है, इन लक्षणों को देखकर बता सकते हैं। अब देखो हमें इसको भाई कैसे पता लगाना है, ये तो हम देख सकते हैं, या तो इसमें कैपिटल होगा उसको अलग अलग कर देंगे। अरे मैंने जो ये बात समझाई आप समझ गए होंगे ना भाई, एक बार वापस देखो, या तो इसका ऐसा प्रकट कर सीधा लिखवा देता हूं आपको लिखने में प्रॉब्लम नहीं होगी। फिनोटाइप ये अनुपात हम बाद में निकालेंगे जब करेंगे ना मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डी हाइब्रिड क्रॉस। एक, एक बार आप एग्जाम्पल लिख लेना, एग्जाम्पल में लिख लेना टी टी और इसे कर सकते हैं, इसमें जो यहाँ तो होगा एस। समझ गए? ये बात आपको ध्यान रखने की, लक्षण प्रारूप कौन प्रकट करता है और जीन प्रारूप कौन प्रकट करता है, ठीक है। आगे हम पढ़ते हैं अगली क्या परिभाषा है, इसको तो आप समझ गए। अब हम अगली परिभाषा के बारे में जानेंगे कि वो क्या होते हैं, गुणसूत्र क्या होते हैं। गुणसूत्र काफी बार आपने सुना होगा कि गुणसूत्र होते क्या हैं, तो गुणसूत्र के बारे में देखो। गुणसूत्र, गुणसूत्र यह एक पतली धागे नुमा संरचना रचना होती है जो सेल, सेल न्यूक्लियस या कोशिका केंद्रक कह दो आप, कोशिका केंद्रक में पाई जाती है। आपने नाम सुना होगा, इसके दो भाग होते हैं अलग-अलग, डीएनए और आरएनए, ठीक है। ये भी आपको बीच में मिलेंगे कि डीएनए क्या होता है, डीएनए और आरएनए, ठीक है। ये गुण एक प्रकार के गुणसूत्र के भाग हो सकते हैं। डीएनए क्या है, आरएनए क्या है, या फिर इसके आप मतलब पूरा नाम पूछे ना तो वो पूछ सकता, तो लिख लेना डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। और इसका लिख लेना राइबो न्यूक्लिक, इसको डिटेल में हमें पढ़ना नहीं है क्योंकि हमें तो डीएनए और आरएनए का पूरा नाम जानना है, ठीक है। मैं थोड़ा बेसिक के बारे में बता रहा हूं कि आगे जब चैप्टर शुरू करें तो उसमें आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। तो मैंने जो परिभाषा थी सामान्य वो आपको मैंने बता दी है, ठीक है। तो अगली हम थोड़ा मतलब मेंडल के जन्म के बारे में जान लेते हैं कि क्या होता है, या फिर क्लास आज काफ़ी लंबी है, कल भी देख लेते हैं। तो ये हो गया जीनोटाइप फिनोटाइप हमने पढ़ ली। एक बात याद रखना, जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द जॉनसन ने दिए थे, ठीक है। जीन शब्द भी किसने दिया था? जॉनसन ने दिया था, ठीक है, क्लियर है। अब शुरुआत करते हैं हम अगले जो थोड़ा जन्म परिचय के बारे में जानते हैं। जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द जॉनसन ने दिया, ये तो आपने मतलब समझ गए, मैंने आपको बता दिया। डीएनए आरएनए के बारे में भी आप, आपने देख लिया, ये डीएनए आरएनए क्या होता है। हम बात करते हैं आगे, गुणसूत्र हमने देख लिया है, और युग्म विकल्पी के बारे में प्रभाविता अप्रभाविता के नियम भी हमने देख लिए। तो फिर पीछे हमारे सिर्फ मतलब मेंडल का जन्म परिचय है उसके बारे में मतलब फिर बाद में चैप्टर है वो डिटेल में शुरू करने वाले हैं। तो मेंडल के जन्म परिचय के बारे में थोड़ा लिख लेते हैं, या फिर आनुवांशिकी के जनक कौन है उनके बारे में महत्वपूर्ण पॉइंट है वो आपको मैं लिखवा देता हूं, ठीक है। आनुवांशिकता के जनक Gregor John Mendel, Gregor John Mendel आनुवांशिकता के जनक है। आधुनिक आनुवांशिकता के कौन है वो अलग बात करेंगे, ठीक है। मेंडल के बारे में लिख लें, इनका जन्म, ये पेन काम ही नहीं कर रहा है, ठीक है, दूसरा ले लेते हैं। इनका जन्म 22 जुलाई अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ बाईस को ऑस्ट्रिया के वियना शहर में हुआ, ठीक है। मेंडल ने अपना प्रयोग, प्रयोग वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उद्यान मटर पाइसम सैटाइवम पर किया, ठीक है। ये शायद है आपके 1856 से 1863 के मध्य, ठीक है। मेंडल की मृत्यु, मेंडल की मृत्यु अठारह सौ चौरासी में हुई। मेंडल ने उद्यान मटर पर प्रयोग क्यों किया इसके बारे में बता देता हूं कि मटर का पौधा होता है उसका जीवन काल होता है वो 4 से 6 महीने का होता है। कम जीवन काल में पौधा तैयार हो जाता है और उसके मतलब पूरी खोज वगैरह आराम से की जा सकती है, उसके सभी लक्षणों को हम आराम से पहचान सकते, मतलब मेंडल हम तो क्या पहचान सकते हैं, हम तो उसके पीछे पढ़ भी नहीं सकते, ये मेंडल था तो इन्हें, इन्होंने जो प्रयोग किया उन, लेकिन उस टाइम क्या था कि इतने मतलब संसाधनों का प्रचार नहीं था, ठीक है, तो मेंडल को पता नहीं था कि वो आनुवंशिकता का जनक है। उन्होंने भाई ऐसे ऐसा काम करके बताया कि ये चीज ऐसी होती है, नहीं पता। उसके बाद में आया था बेटसन 1905 में, उन्हें आधुनिक आनुवंशिकी का जनक कहते हैं, और उन्होंने बताया था कि मेंडल ने जो ये काम किए थे वो सिद्ध हुए, सिद्ध हुए थे, और मेंडल की मृत्यु हो गई थी अठारह सौ चौरासी में। उसके बाद उसने बताया कि मेंडल है वो आनुवंशिकता का जनक है, और आधुनिक आनुवंशिकता का जनक है वो बेटसन को कहते हैं, क्योंकि बेटसन ने इसके बारे में पूरा बताया था कि मेंडल ने ये ये क्या था, आधुनिक चीजें क्या चल रही अभी तक उसमें के बारे में। वापस फिर करेंगे तो फिर दूसरा दे देंगे आधुनिक में जो काम। लेकिन 1905 में बेटसन ने जो मतलब मेंडल के बारे में बताया और मेंडल को आनुवंशिकता का जनक कहा, उसके बाद में अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं जो चल रहा है। हाँ, बोला कि बेटसन ने जो किया वो सही किया, उसके बाद कुछ नहीं। अब देखो मेंडल के जो पुनर्खोजकर्ता आए थे, जो मेंडल में कमियां छूटी थी उनको खोजने के लिए तीन वैज्ञानिक आए थे। एक तो था उगो डी व्रीज, एक था एरिक वॉन सेरमेक और एक था कोल्ड कोरेंस। ठीक है, ये उगो डी व्रीज हॉलैंड के थे, एरिक वॉन सेरमेक ऑस्ट्रिया के थे और एक शायद इटली का था। ये तीन वैज्ञानिक थे, इन्होंने 1900 में जो मेंडल ने अपना प्रयोग किया था उस पर वापस चर्चा की थी, क्या मेंडल ने क्या क्या किया था और क्या क्या मेंडल ने गलतियां की थी उसके बारे में। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन पूछे प्रयोगात्मक आनुवांशिकी के जनक किसे कहते हैं, तो उसका आपके पास आंसर जाना चाहिए मॉर्गन। और मानव आनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं, वो है ए गेरोड। क्लियर बात है, ये बेसिक चीजें थी जो आपको मतलब पता होना चाहिए, इसके बारे में मैंने आपको बता दी। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन ये ही पूछते हैं, तो कोई मतलब किसी का सपना है कुछ आगे करने के लिए तो ये बातें वो अलग से नोट कर सकता है, ठीक है ना। तो मत, मेंडल है वो आनुवंशिकी का जनक है। मेंडल ये भी क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है, साइंस जीएस जनरल साइंस जहां आती है ना उसमें उद्यान मटर पर मेंडल ने अपना प्रयोग किया था। ठीक है, उद्यान मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? पाइसम सैटाइवम, वेरी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड छप, छप भी सकता है भाई, ठीक है ना, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन ध्यान रखना आपको ये चीजें सारी। जनक कौन है उसके बारे में चर्चा हो गई। कल से हम शुरुआत करेंगे कि लिंग का निर्धारण कैसे होता है, जनन विधि कैसे होती है, कायिक विधियां कैसे होती हैं, उसके बारे में हम अगली क्लास में शुरू करते हैं। तब तक के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहे science career line YouTube channel. ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जाते वक्त वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने सभी दोस्तों तक आपसे जितना हो सके उतनी हेल्प करके सभी दोस्तों तक वीडियो को पहुंचा देना, ताकि मेरा सपोर्ट रहे और कुछ थोड़ा जोश के साथ कर सकें और आपको भी रेगुलर क्लासें मिल सके। कोशिश करूंगा कि पूरे का पूरा सिलेबस आपको बोर्ड एग्जाम तक मैं करवा दूंगा, ठीक है। फिर भी मेरे हिसाब से तो मैं नहीं छूटने दूंगा, लेकिन आपको थोड़ा सपोर्ट की ज़रूरत, सपोर्ट की ज़रूरत है, वो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम पीछे क्वेश्चन भी देखेंगे, मॉडल पेपर भी सॉल्व करेंगे, तब थोड़ा सिलेबस कुछ कवर कर लेते हैं ना, मतलब 50 नंबर तक तो कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे कुछ मॉडल पेपर शुरू करें या क्या करें, ठीक है। तो साइंस से जुड़ी जितनी भी जानकारी है वो आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाइए। Thank you, thank you very much.